अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to my channel, welcome back to another vlog. तो आज का Vlog जी मैं कर रही हूँ रात से स्टार्ट, और अभी मैं जा रही हूँ अपने घर। हसीब मुझे आए हैं लेने के लिए, और मैं दो दिन से गई हुई थी अम्मी की तरफ। अम्मी की तरफ क्यों गई हुई थी, वैसे तो जो लोग मुझे देखते हैं उनको पता होगा कि मैं अम्मी की तरफ रहने नहीं जाती। हाँ, मैं रोज़ मिलने चली जाती हूँ, लेकिन रहने बिल्कुल भी नहीं जाती। तो लेकिन मैं दो दिन से अम्मी के घर रह रही थी। वो वजह ये थी कि मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है, तो इसलिए फिर मैं अम्मी की तरफ गई हुई थी। और गर्मी ने तो आज आजकल हशर नशर किया हुआ है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कराची में तो फिर भी बारिशें हो रही हैं, लेकिन यहाँ बहावलपुर में तो ज़रा भी बारिश नहीं हो रही। तो जी अभी मैं आई हूँ घर अपने, दो दिन के बाद फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह। अपने घर जैसी नेमत कोई भी नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद जी आप लोग कमरे की हालत देख सकते हैं। दो दिन के बाद घर आई हूँ और दो दिन में कमरे की हालत आप लोग देखें कि बेडशीट ख़राब हो रही है और जो कमरा है वो सारा बिखरा हुआ है। तो फिर आते ही मैंने सबसे पहले कूलर ऑन कर लिया कि चलो थोड़ा सा कमरा जो है वो थोड़ा नॉर्मल हो जाए। और उसके बाद अभी ये जो बेडशीट है सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इसको चेंज करूँगी, क्योंकि मुझे इतनी चिढ़ चढ़ रही थी ना इस बेडशीट को देख के। और मैंने दिनों मतलब दो दिन से मैं अम्मी की तरफ थी और हफ्ता हो गया था ये बेडशीट बिछाई हुई। वैसे मैं हफ्ते में ना दो दफ़ा चेंज कर लेती होती हूँ लाजमी, तो मुझे बहुत ज़्यादा चिढ़ चढ़ रही थी। तो अभी मैं ये सबसे पहले करूँगी जी ये बेडशीट चेंज, क्योंकि मैं जब वापस आई थी ना, हसीब मुझे थोड़ा सा लेट वापस लेने आए थे, क्योंकि हसीब अपने दोस्तों के पास गए थे तो थोड़ा लेट हो गए थे। तो फिर हमें घर आते आते तकरीबन एक तीस हो गए थे। और फिर जो है मैंने आते ही जो है वो काम शुरू कर दिया था। मैंने कहा नहीं, पहले मैं बेडशीट चेंज करूँगी ताकि रूम मुझे थोड़ा सा साफ़ लगे, क्योंकि रात का टाइम था, मैं झाड़ू पोछा तो कर नहीं सकती थी। तो मैंने कहा नहीं, मैं जल्दी से पहले रूम जो है वो क्लियर कर लूँ, क्लीन कर लूँ, सारी जो बेडशीट है वो चेंज कर लूँ, क्योंकि बेडशीट चेंज करने से ही ना रूम जो है वो निखर जाता है। और फिर मैंने क्या किया, मैंने कॉटन की बेडशीट बिछा दी। मेरे पास अभी यही पड़ी हुई थी धुली हुई, तो फिर मैंने ये बिछा दी, क्योंकि रानी बाजी ने अभी कपड़े नहीं धोए, क्योंकि रानी बाजी के भी अपने ही नखरे हैं, तो इसलिए फिर उन्होंने अभी तक कपड़े नहीं वॉश किए थे। तो ये बेडशीट पड़ी थी, तो मैंने सोचा यही बिछा ली जाए। आपको पता है गर्मियों में ना कॉटन की बेडशीट ही जो है वो बेहतर रहती है बनिस्बत दूसरी बेडशीट्स के। और आप लोग देख सकते हैं कि दो बजने वाले हैं, तो बेडशीट मेरी चेंज हो गई है। उसके बाद जो है कपड़े मेरे पास कुछ वॉश किए हुए थे, तो पहले से वॉश किए हुए थे और मैंने नहीं किए थे उनको तह, क्योंकि तबीयत की ख़राबी की वजह से मैं उनको तह नहीं कर सकी थी, तो मुझे बहुत ज़्यादा हो रहा था। फिर मैं उनको जाते हुए ना अलमारी में रख गई थी। तो अभी मैं ये कपड़े जो हैं इनको सबसे पहले तह करूँगी ताकि मेरे ज़हन से ये वाला बोझ जो है ना ये उतरे। और बेडशीट जो मैंने उतारी है इसको धोने वाले कपड़ों में रख दूँगी।
और यहाँ मैं करने लगी हूँ कपड़े तय, और जो हसीब के जो कपड़े होते हैं प्रेस करने वाले वो मैं अलग रख लूँगी ताकि नेक्स्ट डे जो है मैं वो उनको प्रेस कर सकूँ। क्योंकि फिर मुझे ना टेंशन, जब मैं अम्मी के घर भी थी ना तो मुझे टेंशन बस यही थी कि हसीब को कहीं आना जाना पड़ गया तो कपड़े ना हुए प्रेस हुए, हालांकि मैं करके आई थी लेकिन फिर भी टेंशन रहती है। और जो उसके बाद फिर मैंने पढ़ी नमाज़, क्योंकि मुझे काम करते करते फ्री होते होते तकरीबन चार बज गए थे। तो फिर मैंने कहा ऐसे सोना अच्छी बात नहीं है, नमाज़ पढ़ी मैंने फजर की। और उसके बाद जी ये केक, हसीब की बर्थडे का Vlog आप लोगों ने देखा होगा, तो हसीब की बर्थडे का ये केक तो ये मैं खाऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं पीऊँगी पानी। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ क्योंकि आजकल गर्मी की वजह से जो है वो डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा हो रही है, दिल घबराता है, चक्कर आते हैं, तो लाजमी पानी पिएँ। पानी तो बस ऐसे कर लें कि पानी के बगैर अगर आपने पानी ना पिया ना आपको कुछ हो जाएगा। तो बस हसीब सो रहे हैं, वो नमाज़ पढ़ के सो गए थे और मुझे भूख लगी थी तो मैंने कहा आप सोएं, मैं जो है जल्दी से जो है अपना केक इंजॉय करती हूँ और उसके बाद फिर मैं भी जो है वो सोने वाली करती हूँ। तो जी ये Vlog है नेक्स्ट डे का और अभी है दोपहर का टाइम और हमने मंगवाए हैं दाल चावल। हमारे घर के सामने जो रहते हैं ना उन्होंने फूड पांडा के थ्रू मतलब ये दाल चावल का ना बिज़नेस स्टार्ट किया है, फूड राइस मेनिया के नाम से। तो हमने सोचा कि आज ट्राई करते हैं। वन ट्वेंटी की सारी प्लेट है दाल चावल की। तो यहाँ मैंने और हसीब ने मंगवाए हैं अपने लिए दाल चावल। एक ही प्लेट मंगवाई थी हमने कि चलो ना ट्राई कर लेंगे कि कैसा है कैसा टेस्ट नहीं है। इस तरह ये है कि आसानी रह जाती है कि घर के सामने है, उनको मैसेज कर दें तो वो दे जाएंगे। तो अभी बहुत, मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। जो लोग बहावलपुर में रहते हैं लाजमी ट्राई करें, बहुत मज़े के हैं, बहुत ज़्यादा। दाल बहुत मज़े की थी, चावल बहुत ज़्यादा मज़े के थे और दाल के अंदर जो अचार डाला हुआ था ना उसका तो टेस्ट बहुत ज़्यादा मज़े का था। तो जो लोग बहावलपुर में रहते हैं लाजमी ट्राई करिएगा, आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे। मुझे और हसीब को तो बहुत ज़्यादा अच्छे लग गए थे। हालांकि हसीब जो है ना वो थोड़े चूज़ी हैं खाने के मामले में, लेकिन हसीब को जो है वो बहुत ज़्यादा ही अच्छे लगे थे। तो लाजमी ट्राई करिएगा। और दाल चावल आपको पता है वैसे ही फेवरेट है, सबके फेवरेट होते हैं, मेरे भी बहुत ज़्यादा फेवरेट हैं। दाल चावल खाने के बाद मैं किचन में आई हूँ और यहाँ मैं करने लगी हूँ दूध बॉयल। गैस नहीं थी, गैस अभी भी हमारी तरफ जो है वो जा रही है, पता नहीं क्यों, लाइट भी जाती है गैस भी जाती है, इंसान जाए तो जाए कहाँ। तो जी गैस थी नहीं थी तो मैंने सोचा क्यों ना जल्दी से दूध को बॉयल कर लिया जाए, सिलेंडर पे ही कर लेती क्योंकि अगर मैं गैस का वेट करने लगती ना तो बस मेरी हालत जो है वो बुरी हो जाती, क्योंकि गर्मी आजकल इतनी ज़्यादा हो रही है ना जिसकी हद नहीं। तो इसलिए अभी जी यहाँ मैं करने लगी हूँ दूध बॉयल। दूध बॉयल करके मैं इसको ठंडा होने रखूँगी ताकि फिर मैं इसको बॉटल में डाल के ना फ्रिज में रख दूँ। मैं देगची समेत नहीं रखती होती, मैं हमेशा ना इसको बॉटल में डाल के रखती हूँ, मलाई उतार लेती हूँ और उसके बाद बॉटल में डाल के इसको रख देती हूँ।
और अभी है जी शाम का टाइम और मेरा और हसीब का दिल कर रहा था मैक्रोनी खाने को, तो हसीब ने कहा मैक्रोनी बनाते हैं। सबके लिए मैं जब भी बनाती हूँ मैं सबके लिए बनाती हूँ, जब भी कुछ भी कुक करती हूँ मैं सब घर वालों के लिए कुक करती हूँ। कुछ लोगों को लगता है कि क्वांटिटी बहुत ज़्यादा कम है, ये सब घर वालों को कैसे पूरी आती होगी। तो खाना बना होता है, ये वाली जो चीज़ें होती हैं ये साइड डिश के तौर पे होती हैं, इससे पेट नहीं भरा जाता, सिर्फ टेस्ट किया जाता है ऐसी चीज़ों को। तो मैं पास्ता बनाने लगी तो हसीब ने कहा कि White Sauce pasta बनाते हैं। तो आंटी से मैंने कहा कि White Sauce pasta बनाएं, तो आंटी ने कहा हाँ ठीक है बना लो। तो उसके लिए जी अभी मैंने फिर सब्जियां कट की, पास्ता बॉयल किया और अभी मैं बना रही हूँ। तो अगर आप लोगों को इसकी फ़ुल रेसिपी चाहिए होगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, इंशाल्लाह मैं इसकी अलग से रेसिपी रिकॉर्ड करके आप लोगों को के साथ शेयर करूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा मज़े का बना था। तो जब तक मेरा पास्ता बन रहा है मैंने कुछ बातें करनी थी आप लोगों से। पहले तो बहुत से लोग कहते हैं कि आपका सांस बहुत फूल रहा होता है वीडियो मतलब वॉइस ओवर करते हुए, तो आप यकीन करें आपको पीछे से मेरे बैकग्राउंड से कोई भी आवाज़ नहीं आती। वो क्यों नहीं आती? क्योंकि मैं पंखा बंद करके वॉइस ओवर करती हूँ और जब मैं वॉइस ओवर करके उठती हूँ ना, मेरे कपड़े पसीने से गीले होते हैं, मेरी हालत बुरी हुई होती है। तो इसलिए वीडियो को लाइक कर दिया करें और शेयर कर दिया करें कि वीडियो बनाने में और फिर वॉइस ओवर करने में बहुत ज़्यादा मेहनत होती है। तो White Sauce pasta जो है आपको पता है किस तरह का बनता है कि उसमें मक्खन डाला जाता है, उसके बाद जो है उसकी एक वाइट सॉस मतलब वाइट सॉस बनाई जाती है जिसके अंदर मैदा डाल के दूध डाला जाता है। तो आप लोगों को मुझसे बेहतर पता होगा। बाकी अगर आप लोगों को रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी, क्योंकि बहुत मज़े का बना था और सबको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा था। और मैं ससुराल के लिए कुकिंग करके मुझे वैसे बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। तो कुछ बातों की बातें करनी थी और वो बातें ये थी कि मैंने वीडियो अपलोड की जिसमें मैंने आप लोगों को दिखाया कि भाभी के लिए हम लोग लाए हैं मेकअप। तो बहुत ज़्यादा अच्छे कमेंट्स आए और thank you so much video को इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए। और कुछ जो नेगेटिव लोग हैं वो तो हैं ही हैं ना, तो वो वीडियो देखे बगैर ही एक मिनट के अंदर, दस मिनट की वीडियो को एक मिनट के अंदर देख के वो डिसलाइक कर देते हैं। किस तरह करते हैं, किस तरह वो दस मिनट की वीडियो एक मिनट में देख लेते हैं, कोई जिन के बच्चे हैं, मुझे नहीं समझ आती। तो उन्होंने कहा कि आपने लोकल मेकअप लिया है, भाभी के लिए लोकल मेकअप क्यों लिया है, भाभी को पैसे दे देती। तो हम हमने खुद भाभी से पूछा था तो उन्होंने कहा था नहीं, आप जो चीज़ें लेंगी वो मेरे लिए ज़्यादा अहम है, क्योंकि जो चीज़ें मुझे खुद चाहिए वो मैं खुद अपनी तरफ से तो ला रही हूँ, लेकिन आपका जो दिल करे आप ले लें, ठीक है। तो हमने जो चीज़ें ली हैं वो मार्केट से ली हैं और ग्लैमरस, रिवाज, इन चीज़ों के लिए हैं। अगर मैं लेती ना हुदा ब्यूटी की, क्योंकि हुदा ब्यूटी की लोकल मार्केट में आपको पता नहीं अवेलेबल, ठीक है, हुदा ब्यूटी एक ब्रांड है, तब आप लोग मुझे कहते हैं कि हाँ ये ड्यूप है या आपने नकली चीज़ें ली हैं। रिवाज, ग्लैमरस और गोल्डन रोज़, गोल्डन गर्ल, ये आपको पता है कि अच्छी कंपनीज़ हैं। और कुछ लोगों ने कहा कि ख़ुद का मेकअप आपने दुबई से मंगवाया था और भाभी का आपने लोकल लिया है। तो मेरी जान, मुझे ये बताएं कि मैं दुबई से किस तरह मंगवाऊँ। अगर आप लोगों ने मेरी वीडियो वो पूरी देखी होती तो मैंने कहा था कि कुछ चीज़ें ऑनलाइन मंगवाई हुई हैं, वो जैसे ही आएंगी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, जिसमें कंसीलर भी है, जिसमें जो है फाउंडेशन भी है फुल कवरेज, और जिसमें प्राइमर भी है। लेकिन आ कोरोना की वजह से, इस वायरस की वजह से इंटरनेशनल फ़्लाइट्स तो वर्क कर ही नहीं रही, इंटरनेशनल कोरियर कंपनीज भी वर्क कर ही नहीं रही, तो मैं किस तरह मंगवाऊँ। बात ये नहीं होती, खलूस देखना चाहिए कि खलूस से तो इंसान काम कर रहा है ना। मतलब मैंने ये चीज़ नोट की है कि अगर हम कुछ अच्छा भी कर लेना तो जो लोग वीडियो को डिसलाइक करते हैं उन्होंने करना ही करना है। दस मिनट की वीडियो को एक मिनट के अंदर डिसलाइक कर देते हैं लोग, ये सोचे के बगैर कि कितनी ज़्यादा मेहनत लग रही है, कितनी ज़्यादा एफ़र्ट डाल रहे हैं हम लोग, गर्मी में बैठ बैठ के वॉइस ओवर कर रहे हैं, और नेगेटिव कमेंट कर देना कि आप तो बहुत गंदी नंद हैं, आप इस तरह हैं, आप इस तरह, ऐसा नहीं है। मैंने अल्लाह ताला को अपना जवाब खुद देना है, मैंने भी कब्र में जाना है, मुझे भी पता है कि अगर मैं किसी के साथ ज़्यादती करूँगी कल को मेरे साथ ज़्यादती होगी, और मैं क्यों कल मैं क्यों किसी के साथ ज़्यादती करूँ, ठीक है। और भाभी ने हमें ख़ुद कहा कि आप ख़ुद मेकअप ले लें, ठीक है। और इसलिए फिर जो सिस्टर्स हैं मेरी दोनों, वो गई और वो मेकअप लेके आई। और मेकअप में आपने देखा होगा कोई भी सस्ती चीज़ नहीं है। एक ने तो ये भी कह दिया कि तीन हज़ार का आपने मेकअप ले लिया है और आप कहती हैं कि पंद्रह हज़ार का मेकअप है, तो अठारह सौ का बैग आया और अठारह सौ की सिर्फ उसमें एक आई शेडो पैलेट है। मैंने आप लोगों को कीमतें भी दिखाई थी, तो अठारह सौ अठारह सौ का आप खुद वो कर लें, ऐड कर लें, तो आपको पता चल जाएगा कि कितने पैसे बनते हैं। तो इस तरह नहीं कह देना चाहिए, किसी के खलूस का जुलूस नहीं निकालना चाहिए। बस यही कहूँगी कि मेरी नीयत मेरे अल्लाह ताला जानते हैं और मैंने अल्लाह ताला से ही नीयत का फल लेना है। इंसानों को ना, एक इंसान दूसरे इंसान को कभी भी खुश नहीं कर सकता। तो बातें करते करते जी यहाँ मेरा वाइट सॉस जो है वो तैयार हो चुका है। फ्राई मैंने जो वेजिटेबल्स हैं उनको फ्राई कर लिया था और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वाइट सॉस। मुझसे बस ये थोड़ी सी हुई कि हसीब मुझे कह रहे थे कि थोड़ा पतला करो, थोड़ा पतला करो, थोड़ा पतला करो, लेकिन मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पतला लग रहा था, तो मैंने कहा नहीं, इतना ज़्यादा मैं पतला नहीं कर रही, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको थोड़ा सा और पतला कर देती ना तो फिर इसका टेस्ट ज़रा और अच्छा आ जाता, लेकिन मैंने इसको इतना <laughs> ज़्यादा जो है वो पतला नहीं किया। तो अभी मैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी और इस इसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे पास्ता। और आप यकीन करें, गर्मी में खड़े होकर मैंने बनाया तो सही, लेकिन इतना मज़े का बना था। और सबसे ज़्यादा खुशी की बात तब होती है, खुशी तब मिलती है और सुकून तब मिलता है जब कोई तारीफ़ करता है कि हाँ भाई बहुत ज़्यादा अच्छा बना है। तो आप यकीन करें सारी गर्मी भी ख़त्म हो जाती है और सारी थकन भी जो है वो उतर जाती है। तो बस इसको अच्छे तरह तरह से मिक्स करने के बाद इसके अंदर मैं डाल दूँगी पास्ता और हमारा जो क्रीमी White Sauce pasta है वो रेडी हो जाएगा। मेरे पास चीज़ नहीं थी, नहीं तो मैं इसके अंदर चीज़ भी डालती और आपको पता है चीज़ के, के साथ तो पास्ता का जो टेस्ट है वो और ही ज़्यादा अच्छा हो जाता है। और मेरे पास मैक्रोनी भी थी और दूसरे वाला पास्ता भी था, तो फिर मैंने दोनों को ना मिक्स ही बॉयल कर लिया। तो जी इसके अंदर डाल दूँगी और हमारा यमी सा जो पास्ता है वो रेडी हो जाएगा।
तो जैसे ही मैं पास्ता बना के फ्री हुई, अम्मी की कॉल आ गई मुझे कि ना अगर टाइम है तो इधर आ जाओ, क्योंकि भाई के ससुराल वाले आए हुए हैं, उनसे प्रोग्राम डिस्कस करना है। उनको कपड़े दिखाने थे भाभी के जो हमने मेहंदी के लिए लिए हैं और बाकी जो सूट लिए हैं, और प्रोग्राम डिस्कस करने थे कि किस दिन उन्होंने आना है, किस दिन हमने जाना है। और भाभी ने कुछ स्पेशल बना के भेजा है, तो भाभी ने मुझे स्पेशली कहा कि जी, अम्मी ने कहा कि भाभी ने कहा है कि आसमा को भी बुला लीजिएगा लाजमी, तो तुम आ जाओ। तो फिर मैं पास्ता एंजॉय करके घर वालों के साथ और कपड़े चेंज करके फिर मैं यहाँ आई हूँ। और अभी हम लोग बैठे डिस्कस कर रहे हैं जी कि किस तरह से जो है वो प्रोग्राम करने हैं। और उसके बाद यहाँ ले आए थे क्योंकि यहाँ सब लोग बैठे हुए थे, एसी चल रहा था, एसी के बगैर तो बिल्कुल भी अब गुजारा नहीं है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है। और भाभी ने जी बना के भेजा है कुछ ख़ास, और कुछ ख़ास क्या बना के भेजा है, भाभी भाभी ने बना के भेजे हैं जी राइस, और चिकन वाले राइस थे। और आप यकीन करें बहुत ज़्यादा मज़े के थे, आपको शक्ल से देख के भी लग रहा होगा। और तलहा का बस यही काम था कि ढक्कन उठाना और उतारना, रखना ऊपर और वापस उतार लेना। तो जी भाभी ने पहली दफ़ा हमारे घर कुकिंग करके कुछ भेजा है। अब तो खैर से भाभी घर का हिस्सा है क्योंकि निकाह अल्हम्दुलिल्लाह हो चुका है और इंशाल्लाह इस मंथ में शादी भी है, तो इंशाल्लाह शादी के Vlog भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इवन के जो मैं कपड़े स्टिच करवा रही हूँ अपने लिए वो भी इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो बहुत ज़्यादा मज़ा आया भाभी के हाथों के राइस खा के और बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। तो बस मेरा आज का जो Vlog था वो इतना सा ही था। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो जाते जाते Vlog को लाइक कर दीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा कि आप लोगों को आज का Vlog कैसा लगा। इंशाल्लाह आपसे कल वाले Vlog में मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अच्छा सोचें, अच्छा करें। मैं इतनी बुरी नहीं हूँ जितना कुछ लोग मुझे समझते हैं। अल्लाह हाफिज़।